राजा और प्रीति का प्यार दिन ब दिन गहरा होता जा रहा था। दोनों चोरी छिपे मिलते, एक दूसरे के साथ वक्त बिताते और अपनी दुनिया में खुश थे। उन्हें ऐसा लगता था कि अब कोई भी उनकी खुशियों में खलल नहीं डाल सकता। लेकिन किस्मत ने कुछ और ही सोच रखा था। एक दिन अचानक राजा की भाभी, जिसका नाम रागिनी था, ने राजा से एक गहरी बात छेड़ी। वह राजा के बेहद करीब थी और परिवार में सबसे ज्यादा समझदार मानी जाती थी। एक शाम जब राजा अपने कमरे में अकेला बैठा था, रागिनी भाभी उसके पास आई और धीरे धीरे बात करने लगी। राजा, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है, रागिनी ने कहा। उसके चेहरे पर थोड़ी गंभीरता थी। राजा ने उसकी तरफ देखा। क्या हुआ भाभी, आप इतनी गंभीर क्यों लग रही हैं? रागिनी कुछ क्षण चुप रही, फिर बोली, राजा, मैं जानती हूं कि तुम और प्रीति एक दूसरे से बहुत प्यार करते हो, लेकिन क्या तुम्हें कुछ बातें पता हैं जो प्रीति के बारे में मुझे हाल ही में मालूम हुई हैं? राजा चौंक गया। उसने सवालिया नजरों से रागिनी को देखा। कैसी बातें भाभी, क्या हुआ है? रागिनी ने गहरी सांस ली और कहा, राजा, मुझे कुछ लोगों से पता चला है कि प्रीति का किसी और से भी पहले रिश्ता था। यह बात तुम्हारे लिए शायद नहीं हो, लेकिन मुझे लगा कि तुम्हें यह बताना जरूरी है। राजा एकदम से अवाक रह गया। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि भाभी जो कह रही हैं वह सच हो सकता है। उसका मन इस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहा था। उसने तुरंत रागिनी से पूछा, आपको ये किसने बताया और ये बातें कहाँ से आ रही हैं? रागिनी ने कहा, राजा, ये बातें मुझे प्रीति के पुराने दोस्तों से पता चली हैं। वे लोग बताते हैं कि पहले प्रीति का किसी और लड़के से रिश्ता था और वह उससे शादी भी करना चाहती थी, लेकिन किसी वजह से वह रिश्ता टूट गया। मुझे लगा कि अगर यह बात सच है तो तुम्हें इसके बारे में जानना चाहिए। यह सुनकर राजा का दिल टूट गया। उसे लगा जैसे किसी ने उसकी दुनिया एक पल में बिखेर दी हो। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि प्रीति की जिंदगी में उसके पहले कोई और हो सकता है। वह चुपचाप खड़ा रहा। उसकी आंखों में आंसू थे। वह कुछ देर तक बिना कुछ बोले बैठा रहा, फिर अचानक कमरे से बाहर चला गया। अब राजा के मन में शक और सवालों का भंवर उठने लगा था।
वह हर बात को नए सिरे से सोचने लगा। क्या प्रीति ने उससे कुछ छिपाया था? क्या उसके साथ वफादारी नहीं की थी? इन सवालों ने राजा के दिल में एक दूरी पैदा कर दी। पहले जहां राजा और प्रीति घंटों बातें करते थे, अब राजा के मैसेज का जवाब देना भी मुश्किल हो गया। प्रीति ने कई बार राजा से बात करने की कोशिश की, लेकिन राजा अब पहले जैसा नहीं था। वह हमेशा किसी न किसी बहाने से बात टाल देता और धीरे धीरे उनकी बातचीत में दूरी बढ़ने लगी। प्रीति को समझ नहीं आ रहा था आ रहा था कि आखिर ऐसा क्या हो गया है। पहले जो लड़का बिना उससे मिले नहीं रह सकता था, वह अब बात तक नहीं करना चाहता था। एक दिन प्रीति ने राजा को सीधे पूछा, क्या हुआ है राजा? तुम मुझसे ऐसे क्यों बर्ताव कर रहे हो? क्या मैंने कुछ गलत किया है? राजा ने गहरी सांस ली और कहा, तुमने मुझसे कुछ छिपाया है प्रीति। तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हारा किसी और से रिश्ता था? प्रीति हक्की बक्की रह गई। उसने कहा, राजा, ये सब बकवास है। मेरा पहले किसी से रिश्ता नहीं था। अगर होता तो मैं तुम्हें जरूर बताती। मैं तुमसे कुछ भी छिपा नहीं सकती। लेकिन राजा के मन में जो शक रागिनी भाभी ने डाल दिया था, वह आसानी से खत्म नहीं हो रहा था। वह बोला, तुम्हारी बातें अब मेरे लिए मायने नहीं रखती। मुझे अब तुम पर भरोसा नहीं रहा। प्रीति को यह सुनकर गहरा धक्का लगा। वह टूट गई और बिना कुछ कहे वहां से चली गई। राजा और प्रीति, जो एक दूसरे के बिना जी नहीं सकते थे, अब एक दूसरे से बात भी नहीं करना चाहते थे। दोनों की जिंदगी में एक ऐसी खामोशी आ गई जिसे किसी ने भी सोचा नहीं था। राजा और प्रीति की दूरी बढ़ती चली गई। हालांकि रागिनी भाभी की बताई बातें सच थीं या नहीं, यह राजा कभी पूरी तरह से समझ नहीं पाया। लेकिन शक का जहर एक बार दोनों के रिश्ते में घुल चुका था और अब उन्हें फिर से करीब लाना मुश्किल लग रहा था। राजा ने फिर से अपने काम पर ध्यान देना शुरू कर दिया, लेकिन उसके दिल में कहीं ना कहीं प्रीति की यादें उसे परेशान करती रहीं। उधर प्रीति भी अपने दिल के टुकड़े समेटने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वह राजा को भूल नहीं पा रही थी। क्या दोनों फिर से मिल पाएंगे या उनके प्यार की कहानी यहीं खत्म हो जाएगी? भाग पांच में जारी रहेगा।